नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पे। एक बहुत तेज़ी से खबर फैल रही है, आग की तरह जंगल में फैल रही है और फैल चुकी है। अगर आप लोगों तक ये बात नहीं पहुंची है तो ये बात आप तक मैं पहुंचा देता हूं। खबर भाई ऐसी आ रही है कि एक मित्र हैं, आपके बीच के मित्र हैं, आपके सहपाठी हैं, और उन्होंने कमाल कर दिया है जूनियर शिक्षक भर्ती में। हमारे उन मित्र ने, हमारे नहीं, आपके उन मित्र ने जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती का जो अभी रिजल्ट आया है उसमें उन्होंने टॉप करते हुए डेढ़ सौ में एक सौ पैंतालीस नंबर लाकर कीर्तिमान रच दिया है, जो कि कोई बहुत बड़ी बात ही है और आसान बात नहीं है। हाँ, एकेडमिक में आप नंबर ला सकते हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में नंबर लाना आसान नहीं होता। बट फिर भी बच्चे लाते हैं, एक दो बच्चे टॉपर निकलते हैं, एक दो बच्चे बिरला होते तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं। तो इसमें इतनी बवाल वाली बात है क्या भाई? नंबर ला नहीं सकता क्या इंसान? ला सकता है, लेकिन अगर आपकी हिस्ट्री, आपका पास्ट उच्चतर स्तर पर चले और अचानक से आप इस जगह पे खड़े हो जाएं तो फिर तो आप शक्तिमान ही कहलाएंगे। उनहत्तर हज़ार में फ़ेल, PET में फ़ेल, और अब सीधा जूनियर शिक्षक भर्ती में एक सौ पैंतालीस, डेढ़ सौ में नहीं, मतलब एकदम से एलॉन मस्क। मतलब बात क्या है, बात सीधी सीधी ये है, आपके सामने उनका रिजल्ट है। देखिए, नाम मैं नहीं करूँगा कि शायद किसी की प्राइवेसी पर हमको काम नहीं करना चाहिए, वो पुलिस अपना कर लेगी। तो मित्र का रिजल्ट आपके सामने है। 2019 में उनके उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में चौंसठ नंबर आए थे और वो क्वालिफाई नहीं कर पाए थे। चलिए, होता है एक बार पेपर में आप गलती हो गई। कुछ दिन पहले पीटी का रिजल्ट आया और पीटी वाले में भी आप देख सकते हैं कि उनके मार्क्स अभ्यर्थी के जो एब्सोल्यूट स्कोर वो इकतालीस नंबर था और कैंडिडेट के नॉर्मलाइज्ड स्कोर जो अंतिम स्कोर है वो है अड़तीस दशमलव तीन जीरो। मतलब चौंसठ और अड़तीस अड़तीस दोनों को भी मिला दोगे ना तो भी एक सौ पैंतालीस नहीं होने वाले। और जब जूनियर एडिट भर्ती का रिजल्ट आया तो भाई के एक सौ पैंतालीस नंबर। भाई मतलब क्या ही कहने, ठीक है, मतलब इतनी लंबी छलांग ना, मतलब इतना लंबा तो भाला फेंक भी नीरज चोपड़ा नहीं फेंक पाए जितना छलांग भाई लगाई। हो सकता है ऐसी कोई घुट्टी, <clears throat> कोई कोचिंग, कोई नोट्स या कोई मंत्र उनको मिला हो। देखिए, 145 लाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बात यह है कि अगर आपका पास अच्छा नहीं है, आपकी हिस्ट्री अच्छी नहीं है, तो इतना बूम नंबर लाना आसान नहीं होगा। अब ये सही है या गलत, इसकी बात तो एसटीएफ कर लेगी, हम लोग को उस पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है भाई मित्र ने कुछ सच में पढ़ाई कर ली हो, नंबर ले आए हों, कोई बड़ी बात नहीं है। तो एसटीएफ इसकी जांच करेगी।
सही गलत पाएगी। उनहत्तर हज़ार में भी ऐसा हुआ था। एक दो मित्र ऐसे थे जिन्होंने डेढ़ सौ में एक सौ चालीस के आसपास स्कोर किया था। एसटीएफ के पास वो बात पहुंची, एसटीएफ ने उस पर जांच करी और पाया गया कि वो भाई साहब चीटर निकले। उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपना जुगाड़ लगाया हुआ था और लास्ट में वो फंस गए। ऐसे मित्रों से जिनके पास जुगाड़ है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, भाई जुगाड़ अगर लगे तो टॉप मत मारा करो, बीच में रहा करो। बीच में जो लोग होते हैं ना उनको कोई पूछता नहीं है, बीच में रहते। अब 145 नंबर ला लिए तो फंसना तो तय है। अब बाकी एसटीएफ इस पर जांच करेगी, क्या कहती है। जैसे उनहत्तर हज़ार में हुआ था, मुझे पूरी उम्मीद है उम्मीद है कि वो कुछ ना कुछ उनको ऐसा क्लू मिलेगा और पकड़ में आएंगे और सही जगह पहुंच जाएंगे। नियुक्ति पत्र के साथ नहीं, कोई और पत्र होगा और किसी विद्यालय में ना होकर अपनी सही जगह पर होंगे। अगर गलत होंगे, सही हैं तो आपके बीच में एक उच्चतर स्तर का टॉपर है और अगर वो गलत हैं तो उनको उनकी सही जगह पहुंचाया जाएगा। खबर आप तक पहुंचा दी गई है, बिल्कुल चौंकाने वाली खबर है। ऐसा भी होता है कि उत्तर प्रदेश है भाई साहब, यहाँ कोई भी काम एक बार में सही तरीके से नहीं होता। लास्ट तक आपने वीडियो देखी, अपने विचार कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं इनके बारे में, क्योंकि आप लोगों के विचार बहुत ज़रूरी हैं। लास्ट तक देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। Have a good night.